गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हो बेटा सभी? बेटा आज हम एंथोसिरोस जो है उसमें रिप्रोडक्शन यानी जनन पढ़ेंगे कि एंथोसिरोस जो है उसमें जनन कैसे होता है। देख बेटा, एंथोसिरोस, एंथोसिरोस जो होता है, इस एंथोसिरोस में कायिक जनन और लैंगिक जनन ही पाया जाता है। कायिक जनन इसमें मिलता है और कौन सा मिलता है? लैंगिक जनन मिलता है। तो एंथोसिरोस में हम कायिक जनन और अलैंगिक जनन जो है ये पढ़ेंगे, ठीक है बेटा। और इसमें हम सबसे पहला जो पॉइंट लेते हैं वो है कायिक जनन। कायिक जनन कि एंथोसिरोस में कायिक जनन किन विधियों के द्वारा और कैसे होता है, ठीक बेटा। जिसमें हम कायिक जनन की पहली विधि लेंगे विखंडन के द्वारा। विखंडन द्वारा पहली विधि है कायिक जनन की विखंडन के द्वारा। देख बेटा, विखंडन के द्वारा क्या होता है कि जब एंथोसिरोस का थैलस, एंथोसिरोस का थैलस जो है उसका पश्च भाग, एंथोसिरोस के थैलस का पश्च भाग जो है जीर्ण यानी कमजोर हो जाता है या उस क्षतिग्रस्त हो जाता है, क्षय हो जाता है, तो शीर्ष भाग, पश्च भाग जब जीर्ण या क्षय हो जाता है तो थैलस जो है, इस थैलस में द्विभाजी, द्विभाजी शाखन होने लगता है। जब थैलस का पश्च भाग किसी कारण जीर्ण या क्षय होता है तो थैलस में द्विभाजी शाखन होने लगता है और द्विभाजी शाखन होने से इसकी जो शाखाएं हैं, ये शाखाएं अब एक दूसरे से पृथक होने लगती हैं। भाई शाखन शुरू होगा और शाखन शुरू होने के बाद इनकी शाखाएं एक दूसरे से पृथक होने लगती हैं, ठीक है। तथा पृथक हुई शाखा जो है, जो शाखा पृथक हुई है वो स्वतंत्र, स्वतंत्र थैलस की भांति कार्य करती है। स्वतंत्र जो थैलस होता है उसकी भांति कार्य करती है। तो ये है विखंडन के द्वारा इसमें कायिक जनन, ठीक बेटा। दूसरी विधि, कायिक जनन की दूसरी विधि हम लेते हैं चीर स्थायी, चीर स्थायी वृद्धि शीर्ष, शीर्ष स्थायी वृद्धि शीर्ष द्वारा चीर स्थायी यानी लंबे समय तक इसमें पुनर्जीवित की क्षमता पाई जाती है वृद्धि शीर्ष में। भाई वृद्धि जो शीर्ष है उसमें चीर स्थायी की क्षमता हो जाती है। ठीक है बेटा, इसमें क्या होता है कि एंथोसिरोस फ्यूसी फॉर्मिस, एंथोसिरोस फ्यूसीफॉर्मिस, ये एंथोसिरोस की जाति है। इसमें क्या होता है कि शुष्क परिस्थितियों में, शुष्क परिस्थितियों में इसका जो वृद्धि बिंदु, वृद्धि बिंदु या इसे बोल सकते वृद्धि शीर्ष जो है, ये शीर्ष के अतिरिक्त थैलस, कौन सा वृद्धि बिंदु या वृद्धि शीर्ष के अतिरिक्त के अलावा जो थैलस है, थैलस जो है ये मृत होकर, मृत होकर सूख जाता है, मृत होकर सूख जाता है। और ये शीर्ष, क्योंकि वृद्धि बिंदु शीर्ष के अलावा यानी वृद्धि बिंदु, बिंदु सी या शीर्ष जो है ये सूखता नहीं है, बाकी जो थैलस है ये मृत होकर सूख जाता है। जब परिस्थितियां अनुकूल होती हैं, जब परिस्थितियां अनुकूल होती हैं तो वृद्धि शीर्ष, वृद्धि शीर्ष जो होता है ये पुनः सक्रिय होकर, पुनः सक्रिय हो जाता है और नए थैलस का निर्माण करता है। ये क्या बनाएगा? नया थैलस बनाएगा। एंथोसिरेस सिरोस फ्यूसीफॉर्मिस जो जाति है एंथोसिरोस की, वो शुष्क परिस्थिति में उसका वृद्धि बिंदु या शीर्ष के अलावा जो थैलस है वो मृत होकर सूख जाता है और उसका वृद्धि बिंदु जब अनुकूल परिस्थितियां आती हैं तो वृद्धि शीर्ष जो है वो सक्रिय होकर नए थैलस का निर्माण करता है। ये दूसरी विधि होगी बेटा। तीसरी विधि है एंथोसिरोस में कायिक जनन की, वो है कंद द्वारा। कंद द्वारा देख बेटा, कंद द्वारा कैसे होता है? कुछ जातियां ऐसी हैं जिसमें जब लंबे शुष्क काल, लंबा शुष्क काल जब आता है तो उसमें छोटी छोटी गोलाकार, और फूली हुई संरचनाओं का निर्माण होता है, जिन्हें कंद कहा जाता है। कुछ जातियाँ ऐसी हैं एंथोसिरोस की, जब उसमें लंबा शुष्क काल आता है तो उसमें के जो थैलस है उसमें छोटी गोलाकार फूली हुई संरचनाएँ बनती हैं, जिन्हें कंद कहा जाता है। और कंद जो है ये भोजन संग्रह का कार्य करती है, भोजन संग्रह करती हैं और अनुकूल परिस्थितियाँ आती हैं जब ये अंकुरित होती हैं और अंकुरित होकर नए थैलस जो है उसका निर्माण करती हैं। ये है कंद के द्वारा कायिक जनन। ठीक बेटा। नंबर चार, नंबर चार है जैमी, जैमी द्वारा, कि जैमी के द्वारा कैसे कायिक जनन होता है एंथोसिरोस में। देखिए बेटा, एंथोसिरोस जो है उसका थैलस, थैलस की जो ऊपरी सतह होती है, थैलस की ऊपरी जो सतह होती है, इस सतह पर सवृंत यानी व्रंत युक्त संरचनाएँ विकसित होती हैं। सवृंत संरचनाएँ विकसित होती हैं और इन सवृंत संरचनाओं को जैमी कहा जाता है। और ये जैमी जब मातृ पादप से अलग होती हैं तो ये नए थैलस का निर्माण करती हैं। जैमी थैलस की ऊपरी जो सतह होती है उस पर सवृंत संरचनाएँ विकसित होती हैं जिन्हें जैमी कहा जाता है। जैमी जब मातृ पादप से अलग होती हैं तो ये नए थैलस का निर्माण करती हैं। ठीक है बेटा। उसके बाद नंबर पांच, नंबर पांच पर आता है अपबीजाणुता। अपबीजाणुता, अपबीजाणुता द्वारा एपोस्पोरी, एपोस्पोरी या अपबीजाणुता द्वारा। देख बेटा, अपबीजाणुता क्या है? कुछ विशेष परिस्थितियों में, कुछ विशेष परिस्थिति जो है उस विशेष परिस्थिति में बीजाणुद्भिद, बीजाणुद्भिद यानी टू एन अवस्था जो आती है उसकी कोशिकाएँ, बीजाणुद्भिद जो है उसकी कोशिकाएँ सीधे ही सीधे ही युग्म कोद्भिद, सीधे ही युग्म कोद्भिद यानी अगुणित युग्म कोद्भिद का निर्माण करती है। और ये स्थिति जो है ये एपोस्पोरी कहलाती है। एपोस्पोरी क्या है कि कुछ विशेष परिस्थितियों में बीजाणुद्भिद जो पादप होता है, द्विगुणित अवस्था है उसमें, उसकी कोशिकाएँ सीधे ही युग्मकोद्भिद का निर्माण करती हैं और ये स्थिति क्या कहलाती है? एपोस्पोरी कहलाती है। ये जो विधि है वो एपोस्पोरी कहलाती है। तो ये हो गया बेटा जो एंथोसिरोस है उसमें कायिक जनन किसके द्वारा हो रहा है? विखंडन के द्वारा, चीर स्थायी वृद्धि शीर्ष के द्वारा, कंद के द्वारा, जैमी द्वारा और अपबीजाणुता द्वारा। ठीक है बेटा, तो ये लैंगिक जनन अपना अलैंगिक नहीं कायिक जनन पूरा हो गया। अब नंबर दो पर, नंबर दो पर जो है वो लेते हैं लैंगिक जनन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, लैंगिक जनन, लैंगिक जनन। अब लैंगिक जनन किस प्रकार होता है एंथोसिरोस में? देख बेटा, एंथोसिरोस जो है उसमें नर जनन अंग, लैंगिक जनन की क्रिया होती है तो उसमें नर जनन अंग और मादा जनन अंग का निर्माण होता है। नर नर जनन अंग बनता है और मादा जनन अंग जो है उसका निर्माण होता है। नर जनन अंग जो है इसे पूधानी, पूधानी या इसे एंथ्रीडियम, एंथ्रीडियम कहा जाता है। और मादा जनन जो है उसे स्त्रीधानी, स्त्रीधानी या इसे आर्किगोनियम, आर्किगोनियम कहा जाता है। तो नर जनन अंग पुधानी और मादा जनन अंग स्त्रीधानी का इसमें निर्माण होता है। ठीक बेटा, अब हम सबसे पहले, सबसे पहले लेते हैं पुधानी, पुधानी एंथ्रीडियम, एंथ्रीडियम यानी पूधानी जो है उसका विकास कैसे होता है। देख बेटा, पूधानी जो है इसकी उत्पत्ति अंतर्जात होती है। इसकी जो उत्पत्ति है वो कैसी होती है? अंतर्जात होती है। तथा पूधानी जो है ये थैलस, थैलस की अपाक्ष, अपाक्ष सतह पर बनती है। थैलस जो है उसकी अप-, अपाक्ष सतह पर बनती है और इसकी उत्पत्ति कैसी होती है? अंतर्जात होती है। ठीक है बेटा, अब पूधानी का परिवर्धन कैसे होता है? देखिए बेटा इसमें कि पूधानी का जो परिवर्धन है वो वृद्धि बिंदु, वृद्धि बिंदु जो होता है इसके ठीक पीछे वाली, वृद्धि बिंदु के ठीक पीछे वाली, पीछे स्थित सतही कोशिका, सतही कोशिका जो है उसके द्वारा होता है। पूधानी का जो परिवर्धन है ये पूधानी का परिवर्धन वृद्धि बिंदु के ठीक पीछे स्थित सतही कोशिका के द्वारा होता है। ये ध्यान रखना है, सतही कोशिका के द्वारा होता है। और इसी सतही कोशिका को बोला जाता है प्राथमिक, प्राथमिक पूधानी, प्राथमिक पूधानी कोशिका कहा जाता है। ये क्या कहलाती है? प्राथमिक पूधानी कोशिका जो है ये कहलाती है। ठीक है, जैसे हम बात करें कि भाई ये एक वृद्धि बिंदु है और वृद्धि बिंदु के ठीक पीछे की जो ये कोशिका है ये कहलाती है प्राथमिक पूधानी कोशिका कहलाती है। ये बाकी कोशिकाएं हैं और ये है प्राथमिक पूधानी कोशिका है, जिससे किसका निर्माण होगा? पूधानी का निर्माण होगा। ठीक है बेटा, अब ये प्राथमिक पूधानी जो कोशिका है, प्राथमिक पूधानी जो कोशिका है, इस प्राथमिक पूधानी कोशिका में एक अपनत, अपनत विभाजन होता है। इस प्राथमिक पूधानी कोशिका में क्या होगा? एक अपनत विभाजन होता है, जिससे दो कोशिकाएं बनती हैं। ठीक है, दो कोशिकाएं बनती हैं। एक तो होती है छत प्रारंभिक, छत प्रारंभिक होती है और दूसरी जो कोशिका बनती है उसे बोला जाता है पूधानी प्रारंभिक। पूधानी प्रारंभिक। दो कोशिकाएँ बनती हैं। जब पूधानी, प्राथमिक पूधानी कोशिका में अपनत विभाजन होता है तो दो कोशिकाएँ बनेंगी, छत प्रारंभिक और पूधानी प्रारंभिक कोशिकाएँ बनेंगी। अब जैसे इस कोशिका में विभाजन होगा और विभाजन होने से दो कोशिकाएँ बनती हैं, एक ये कोशिका बन गई और एक ये कोशिका बन गई। इसे बोला जाता है रूफ, रूफ इनिशियल, रूफ इनिशियल यानी छत प्रारंभिक कहा जाता है। और ये दूसरी जो कोशिका है इसे बोला जाता है एंथ्रीडियल, एंथ्रीडियल सेल। ये एंथ्रीडियल सेल कहलाती है। और दू ये रूफ इनिशियल यानी छत प्रारंभिक, और ये क्या कहलाती है, एंथ्रीडियल सेल यानी पूधानी प्रारंभिक कहलाती है। ठीक बेटा, अब अगला पॉइंट लेते हैं इसमें कि जो छत प्रारंभिक कोशिका है, छत प्रारंभिक कोशिका है, इसमें परिणत, परिणत और अपनत विभाजन होते हैं, जिससे दो से तीन परतीय, दो से तीन परतीय पूधानी प्रकोष्ठ की छत का निर्माण होता है। पूधानी जो प्रकोष्ठ है जिसमें पूधानी बनेगी, उस पूधानी प्रकोष्ठ की छत का निर्माण करती है। ये रूफ इनिशियल है, पूधानी जो छत प्रारंभिक है, इसमें लगातार विभाजन होंगे और लगातार विभाजन होने से क्या बनती है, पूधानी प्रकोष्ठ की छत यानी रूफ जो है उसका निर्माण होता है। वो देखिए कैसे होगा, जैसे ये तो अपनी क्या हो गई, एक पूधानी प्रारंभिक हो गई। ठीक है बेटा, अब इसमें छत कोशिका में जब लगातार विभाजन होंगे तो दो से तीन परतीय पूधानी प्रकोष्ठ की छत का निर्माण होता है। ये पूधानी प्रकोष्ठ है और इसकी छत यानी रूफ जो है उसका निर्माण होता है। ठीक है बेटा, उसके बाद ये तो हो गया छत प्रारंभिक में जब विभाजन होंगे तो दो से तीन परतीय पूधानी प्रकोष्ठ की छत का निर्माण होगा। ठीक है बेटा, आगे देखिए, अब बात करते हैं पूधानी प्रारंभिक की। पूधानी प्रारंभिक जो है पुधानी प्रारंभिक जो है इसमें जब विभाजन होंगे तो इससे पुधानी का निर्माण होता है। क्या होगा? पुधानी का निर्माण होता है। और एक पुधानी कोशिका से एक पुधानी का निर्माण होगा। एक पुधानी प्रारंभिक जो कोशिका है वो एक पुधानी का निर्माण करेगी। ठीक है, तो सबसे पहले पुधानी प्रारंभिक जो कोशिका है इसमें दो विभाजन होंगे जिससे चार कोशिकाओं का निर्माण होगा। चार कोशिकाओं में विभाजन होगा तो आठ कोशिकाएं बनेंगी। आठ कोशिकाएं बनेंगी जिसे अष्टांक कहा जाता है। वो क्या कहलाता है? अष्टांक कहलाता है। भाई पुधानी प्रारंभिक कोशिका में विभाजन हुआ, पहला तो एक से दो बनी, दो से चार और चार से कितनी बनी? आठ कोशिकाएं बनती हैं। आठ कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? अष्टांक कहा जाता है। ठीक है बेटा, इस अष्टांक में बाह्य बाह्य जो कोशिकाएं हैं वो बनाएंगी प्राथमिक जैकेट कोशिकाएं बनाती हैं। प्राथमिक बाह्य जैकेट कोशिकाएं कहलाती हैं, जो बाहर की ओर होती हैं वो प्राथमिक जैकेट कोशिकाएं कहलाती हैं। और अंदर की ओर जो स्थित होती हैं उन्हें बोला जाता है प्राथमिक प्राथमिक पुजनक कोशिकाएं कहलाती हैं। भाई बाहर की ओर जो कोशिकाएं हैं वो तो क्या कहलाएंगी? प्राथमिक जैकेट कोशिकाएं, जो पुधानी की जैकेट का निर्माण करेंगी। और अंदर वाली जो कोशिकाएं हैं वो कहलाती हैं प्राथमिक पुजनक कोशिकाएं कहलाती हैं। ठीक है बेटा, प्राथमिक जैकेट कोशिकाएं आगे विभाजित होकर पुधानी जो है उसके जैकेट यानी उसके बाह्य आवरण का निर्माण करेंगी। और प्राथमिक पुजनक जो कोशिकाएं हैं ये विभाजित होकर पुमणु मात्र कोशिकाएं, पहले क्या बनाएंगी? पुमणु, पुमणु मात्र कोशिकाएं जो हैं ये बनाती हैं। और पुमणु मात्र कोशिकाओं से नर युग्मक पुमणु जो है उसका निर्माण होता है। क्या बनेगा? नर युग्मक पुमणु जो है उसका निर्माण होता है। ठीक है बेटा, अब ये जैसे रूप यहां पर बन गई। अब इसमें देखो विभाजन करते हैं, एक से कितनी कोशिकाएं बनी? दो कोशिकाएं बनती हैं। ठीक है बेटा, अब आगे जो विभाजन होगा दो से चार, चार से आठ कोशिकाएं बनेंगी। तो ये तो पुधानी प्रकोष्ठ बन गया और इसमें ये पुधानी जो है उनका निर्माण होता है। <clears throat> दो से कितनी बनेगी?
चार कोशिकाएँ जो हैं उनका निर्माण होता है। दो से कितनी बन जाती हैं? चार कोशिकाएँ बन जाती हैं। अब बाहर वाली जो कोशिकाएँ हैं ये तो क्या बनाती हैं? पूधानी जो है उसके जैकेट, जैसे ये है पूधानी, ये सवृंत पूधानी है, और ये सवृंत पूधानी के चारों ओर जो है ये जैकेट जो है यानी आवरण, बाह्य आवरण जो है उसका निर्माण होता है, जो कौन बनाएँगी? प्राथमिक जैकेट कोशिकाएँ। और अंदर वाली जो कोशिकाएँ होती हैं जिन्हें हमने नाम दिया था प्राथमिक पुमणु कोशिकाएँ, पूजनक कोशिकाएँ, ये प्रारंभ में क्या बनाएँगी? पुमणु मातृ कोशिकाएँ, और पुमणु मातृ कोशिका से पुमणु जो है उसका निर्माण होता है। और ये है हो गई इस प्रकोष्ठ जो है उसकी छत हो गई, रूफ जो है उसका ये निर्माण हो गया। तो ये है अपनी पूधानी, सवृंत पूधानी होती है ये। तो रूफ जो है उसका निर्माण तो कौन करती है? छत प्रारंभिक। और इसकी जैकेट का निर्माण कौन करती है? प्राथमिक जैकेट कोशिकाएँ। और पुमणु मातृ कोशिकाओं का निर्माण प्राथमिक पूजनक कोशिका से होता है, जिससे पुमणु मातृ कोशिकाएँ बनेंगी, और पुमणु मातृ कोशिका से इसमें पुमणु जो है उसका निर्माण होता है। ठीक है बेटा, तो ये है पूधानी जो है एंथ्रीडियम उसका परिवर्तन। ठीक है बेटा, अब पूधानी, एक परिपक्व पूधानी की बात करते हैं हम। भाई एक परिपक्व पूधानी जो है उसकी संरचना कैसी होती है? एक परिपक्व पूधानी की संरचना देखिए बेटा, परिपक्व पूधानी जो है ये गदाकार होती है, गदा जो होती है उसके समान होती है, गदा के आकार की होती है, और इसमें एक वृंत जो है ये उपस्थित होता है, और इस वृंत की सहायता से ये पूधानी प्रकोष्ठ से जुड़ी रहती है। भाई पूधानी, परिपक्व पूधानी कैसी है? गदा के आकार की है, ठीक है। और ये गदा आकार की पूधानी है, ये वृंत के द्वारा पूधानी प्रकोष्ठ से जुड़ी रहती है। व्र-, वृंत जो होता है, इसका जो वृंत होता है, इसमें चार उदग्र, उदग्र कोशिकाएँ जो हैं उनकी पंक्ति पाई जाती है। जो, अ, वृंत है इसमें चार उदग्र कोशिकाओं की पंक्ति पाई जाती है। और पूधानी का जो जैकेट होता है, जो उसके चारों ओर है, पूधानी का जो जैकेट होता है इसकी कोशिकाओं में, यानी जैकेट की कोशिकाओं में लाल या नारंगी वर्णक जो है ये उपस्थित होती हैं।
लाल या नारंगी वर्णक इसमें उपस्थित होती हैं। जैसे अब एक पूधानी, परिपक्व पूधानी की संरचना बनाए तो देखिए ये तो बेटा उसका पूधानी का क्या हो गया, वृंत हो गया, ठीक है, जिसमें चार उदग्र कोशिकाओं की परतें होती हैं और ये हो गई एक गदाकार पूधानी। पूधानी के चारों ओर <clears throat> क्या स्थित है, पूधानी का जैकेट स्थित है और इस जैकेट की कोशिकाओं में, जैकेट जो है इसकी कोशिकाओं में लाल या नारंगी रंग के वर्णक पाए जाते हैं और अंदर हैं ये पुमणु मातृ कोशिकाएं होती हैं जो आगे विभाजन करके जो है नर युग्मक पुमणों का निर्माण करती हैं। तो ये गदादार जो है अपनी पुधानी होगी। अब इस पुधानी जो है इसके चारों ओर ये क्या है, पुधानी प्रकोष्ठ स्थित है, यानी पुधानी जो है ये पुधानी प्रकोष्ठ में स्थित होती है। और ये जो कोशिकाएं हैं, ये जो स्तर है, ये इसकी रूफ यानी छत कहलाती है। ये है एक पुधानी जो है उसकी परिपक्व संरचना, गदा के आकार की होती है, वृंत युक्त होती है जो प्रकोष्ठ के आधारी भाग से जुड़ी रहती है। वृंत में चार उदग्र कोशिकाओं की पंक्तियां होती हैं और इसका जो जैकेट होता है, ये इसका जैकेट है। जैकेट जो है उसमें <clears throat> लाल नारंगी रंग के वर्णक उपस्थित होते हैं। ठीक बेटा, उसके बाद अगला और लास्ट टॉपिक है पूधानी का स्फुटन। पूधानी का स्फुटन, कि पूधानी जो है इसका स्फुटन कैसे होता है और कैसे पुमणु मुक्त होते हैं। देखिए बेटा, परिपक्व जो पूधानी है, जैसे ये हम यहां बनाते हैं, ये पूधानी है अपनी, ये इसका वृंत है और ये इसका जैकेट है और ये है यहां पर पुमणु मात्र कोशिकाएं। ठीक है बेटा, और ये है उसका प्रकोष्ठ। ठीक है बेटा, अब इसमें क्या होता है कि पूधानी का जो प्रकोष्ठ होता है, इसकी छत जो है, इसकी छत जो है ये अनियमित रूप से फट जाती है। भाई ये जो छत थी, रूप जो थी, ये अनियमित रूप से फट जाती है। ठीक है, फटने से जैकेट, जो ऊपर वाला जैकेट है, ये जैकेट है, इसकी कोशिकाएं जो हैं, जैकेट की जो कोशिकाएं हैं, ये एक दूसरे से पृथक हो जाती हैं। सबसे पहले तो पूधानी की जो कोशिकाएं हैं ये जल का अवशोषण करती हैं, जिससे उसकी पूधानी की छत की जो कोशिकाएं फट जाती हैं। साथ में जैकेट की कोशिकाएं भी जल अवशोषण के कारण अलग हो जाती हैं।
और जल अवशोषण के कारण अलग हो जाती है तो पूधानी के शीर्ष पर एक छिद्र बन जाता है। पूधानी के शीर्ष पर क्या बन जाएगा? एक छिद्र, क्योंकि उसके जैकेट की कोशिकाएँ एक दूसरे से क्या हो गई? अलग हो गई। छत फट जाती है, जैकेट की कोशिकाएँ अलग हो जाती हैं, जिससे पूधानी के शीर्ष पर जो है एक छिद्र बन जाता है और इस छिद्र के द्वारा पुमणु जो है ये बाहर की ओर मुक्त हो जाती हैं। पुमणु जो है ये बाहर की ओर मुक्त हो जाते हैं। अब अगर हम पुमणु की बात करें तो पुमणु कैसे हैं? देखिए बेटा, ये है पुमणु। पुमणु पुमणु जो है ये द्विकसाबिकीय होती हैं, यानी इनमें दो कसाब जो है ये पाए जाते हैं। ये है पुमणु, एंथोसिरोस का पुमणु है ये, जो लंबा है, बेलनाकार होता है, लंबा है, बेलनाकार है, सर्पिल है। पुमणु कैसा है? लंबा है, बेलनाकार है और कैसा होता है? सर्पिल होता है, सर्पिल होता है। और इसमें दो कसाब जो हैं ये पाए जाते हैं, यानी पुमणु जो है वो द्विकसाबिकीय होता है। ठीक है, तो ये है एक पर, परिपक्व पूधानी की संरचना जो गदाकार होती है, व्रंतयुक्त होती है। ठीक है, पूधानी का स्फुटन कैसे होगा? जल अवशोषण करने के कारण इसकी रूह फट जाएगी। रूह फटने पर जो जैकेट की कोशिकाएँ हैं ये भी जल का अवशोषण करके एक दूसरे से पृथक हो जाती हैं, जिसके जिसके कारण पूधानी के शीर्ष पर एक छिद्र बन जाता है और इस छिद्र के द्वारा जो पुमणु है ये जल में मुक्त हो जाती हैं। और पुमणु कैसा है? लंबा है, बेलनाकार है, सर्पिल होता है और द्विकसाबिकीय होता है। ठीक है बेटा, तो ये है लैंगिक जनन में हमने पूधानी जो है उसका परिवर्धन पढ़ लिया और उसका परिपक्व पूधानी पढ़ ली और पूधानी का स्फुटन। ठीक है बेटा, आज के लिए इतना ही। Thank you.